लो फ्रेंड्स how are you दोस्तो आप लो कैसे हो दोस्तो आज मैं एक और सौत्रिक लिए क्षी कॉपिटिक लेकर आए हूँ जो गॉट कॉंपिपटिसिन एक्षाम में पीडू में काम आ सकती दोस्तो दोस्तो जनरली सर जनरली आप लोगों एक अर्थमाटिक प्रॉग्रेस्ट के ऐसे question देखे होंगे जापे आपको ratio देरका होता है Sum of Enetrum की एक series का Earthmatic progression का और second एक और series का ratio देरका होता है और आप से वाप पूसता है specific term का ratio उसी series के अंदर पूसता है तो दोस्तो इस type के question को अगर आप traditional method से solve करेंगे तो वाँ पे दोस्तो कापी कम कापी जाना समय लगेगा तो कैसे अपन कम समय में स्टैक के question solve कर सकते हैं तो दोस्तों इसका अंदर सबसे important secret सबसे important magic यह है कि यह जो trick है wise versa दोनों तरफ लग सकती है यानि अगर मेरे को SN upon SNS का ratio दे रखा है और मेरे को AN upon ANS का ratio अगर निकालना है तो मेरे को simply दोस्तों क्या करना है N को replace करना है 2N-1 से और दोस्तों अगर इसका उल्टा दे रखा हो AN upon ANS का ratio दे रखा हो यानि एनट ट्रम का यानि specific ट्रम का ratio दे रखा हो और आप से उल्टा पुचे SN upon SNS क्या होगा तो दोस्तों उस वाले केस में आपको N को replace करना है दोस्तों N plus 1 by 2 से तो दोस्तों जरा द्यान से सुनें मैं आप लोगों क्या कह रहा हूं मैं दोस्तों आप लोगों को कहना चाहता हूं कि अगर आपको ratio दे रखा हो sum of अने ट्रम का किसी भी दो AP का यहनि SN upon SNS और आपको पूचे AN upon ANS तो दोस्तों उस वाले केस में आपको replace करना है N को 2N minus 1 से और दोस्तों इसका उल्टा पूचे और आपको दे रखा हो अने ट्रम का ratio यहनि AN upon ANS और आप से यह पूचा जाए कि SN upon SNS क्या होगा दोस्तों केस में N को replace करना है N plus 1 by 2 से तो दोस्तों मैं यहाँ पर दो example लूँगा और आपको करके बदाऊंगा कैसे अपन को यह magic trick लगानी है जैसे दोस्तों इस question है कि SN upon SNS दे रखा है 5N plus 7 upon 8N plus 15 और आप से पूच्ता है कि A11 upon A-11 दोस्तों क्या होगा तो दोस्तों बड़ा simple सा काम है आपको क्या करना N को replace करना है 2N minus 1 से यानि क्या दोस्तों हो जाएगा 5F into 2N minus 1 plus 7 upon 8 into 2N minus 1 plus दोस्तों क्या हो जाएगा 15 तो दौस्तों T1 क्या 11 है तो दाल दी जेहाँ पके 2 into 11 minus 1 24ma upon 8 in 2 to 21 minus 1 plus 15 तो दोस्तों दोस्तों क्या हो जाएगा 11 22 22 minus 1 20 21 21 into 5 is 105 plus 7 यह दोस्तों हो जाएगा 21 into 8 which is 168 प्लस 15 तो दोस्तों यह हो जाएगा 112 और यह दोस्तों हो जाएगा 183 तो दोस्तों कितना सिंपल है विदिन 5-10 सेकेंड यह आ जाता है और इसका घरमाला उल्टा दे रहे का हो किसी भी ट्रम का रेशो दे रहे का हो और उसी कंदर आपको बूचे की ऐसे न अपॉन से क्या होगा तो उसमें भी बड़ा सिंपल सा काम है जैसे कुर्शन है जायेगा एंड की बरूट यहां पर तो दोस्तों क्या थटी एक नवा यह एंड की बलूट को दालता हूं तो इक इतना हो जाएगा दोस्तों 30 फ्लस वन अपॉन टू प्लस टू और नीचे भी हो जाएगा एंड की जग़र 30 दस वन पॉन ऑपॉन टू माइनस एक तो यह द दोस्तों हो जाएगा 31-8 which is 23 तो दोस्तों कितना सिंपल गाम है और यह मेटड लगाने से यह ट्रिक लगाने से एक्जाम में कितना कम समय आपको मिलता है और कितनी आदनी से आप अंस्वत निकाल सकते हैं तो दोस्तों मुझे उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और भी ऐसे वीडियो दोस्तों मिले क्या होगा जो आपकी हेल्प करेंगे दोस्तों तेंक्यू फ्रेंट्स आपने वीडियो देगा थेंक्यू वरी मच्छ